नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं BHEDIYA series की एक धमाकेदार comics BHEDIYA PART 2। बंगाड़ा वासी बोले, हमारी बिरादरी क्या सचमुच? देख लेने में क्या हर्ज है। बंगाड़ा की एक टीम बाहर आ गई और बोली, आ गए हम बाहर, हिलना नहीं कोई भी। कौन हो तुम? शहरयार ने कहा, तुम्हें याद होगा कि एक बार बंगाड़ा की नुक्कड़ वाली बस्ती कोमा पर जानवरों ने हमला करके कुछ बच्चों को उठा लिया था। बंगाड़ा वासियों ने कहा, कब की बात है, मेरे को तो याद नहीं, हो सकता है हम तब पैदा ना हुए हों। शहरयार बोला, जानवर हमें दूसरे जंगलों में ले गए, मगर एक शिकारी ने जान पर खेलकर हमें बचा लिया। वह शिकारी हमारी बिरादरी का नहीं था, वह हमें शहरों में ले गया। अब जब हम बड़े हो गए और हमें पता चला कि हमारे पूर्वज यहाँ रहते थे, तो हम अपने वतन की ओर लौट आए। उस शिकारी ने हम पर तरस खाया और दर्रे तक छोड़ गया। बंगाड़ा वासी बोला, तुम ही बोले जा रहे हो, यह सब चुप क्यों है? शहरयार ने कहा, क्योंकि इन्हें यहाँ की भाषा नहीं आती। ये छोटे थे उस वक्त और मेरी उम्र इतनी थी कि मैं भाषा बोल लेता था। मेरे हमवतन भाइयों, क्या तुम्हें हमारे लौटने पर खुशी नहीं हुई? बंगाड़ा वासी बोले, क्या करें, खुश होएं या इन्हें मार डालें? नहीं, मेरे ख्याल से इन्हें सरदार के पास ही ले चलते हैं। बगांडा वासी ने कहा, चलो यह सारी सफाई सरदार के सामने देना। अगर तुम सच्चे साबित हो गए तो हम खुशियाँ मनाएंगे, वरना भून कर खा जाएंगे। पांचों को सरदार के सामने पेश किया गया। सरदार ने कहा, हथेली दिखाओ सबके सब, गौरा का हुक्म है। हथेली देखकर सरदार ने कहा, हैं, ये तो सचमुच बंगाला के बच्चे हैं, इन्हें रहने के लिए घर दे दो और खुशी मनाओ। सरदार ने अपने एक खास जासूस को बाद में तलब किया और बोला, चाबुक तो इन पर नजर रखना, कहीं कोई धोखा तो नहीं। तीन दिन बाद बगांडा वासी ने सूचना दी, सुनो सुनो, पवित्र मेला चांद की इस पूरी तारीख में होगा। उसके लिए बगांडा दंगल होगा, जैसा कि हर साल होता है। दंगल जीता पहलवान ही देवताओं के घर जाएगा। दंगल शुरू हो गया। पहलवान एक दूसरे से भिड़ने लगे। लारा ने कहा, फ्री स्टाइल दंगल है, बिल्कुल वैसा ही जैसा मैं करता हूँ। बगांडा वासी बोला, यह है जीता पहलवान कोबानू, कोई है जो इसे पटकी दे? शहरयार ने लारा का हाथ उठाया और बोला, यह लड़ेगा। लारा पर कोबानू ने ताबड़तोड़ हमला किया, लेकिन लारा ने पैतरा बदला और अपना वार शुरू कर दिया। कोबानू को धूल चटा दी लारा ने। कोबानू बेहोश हो गया। कबीले वासी खुशी से चिल्ला उठे, लारा जीता, लारा जीता, हमारा खोया लड़का लारा जीता, परदेसी लारा जीता। सरदार गोरा ने रस्म शुरू की और बोले, लारा तुम ही गुफा में ओझा के साथ जाओगे और लड़की की पहली बलि दोगे। पहाड़ी गुफा का द्वार पूनम की रात खुल गया। बंगाड़ा वासियों ने बांसों को जोड़ जोड़कर लंबी सीढ़ी बनाई हुई थी, जो गुफा के द्वार तक ऊंची थी। ओझा बोले, लारा, लड़की को लादकर गुफा तक ले जाना भी तुम्हारा काम है। लारा और बंगाड़ा ओझा सीढ़ियां चढ़ने लगे। तकनीकी इंचार्ज चीमा के पास ट्रांसमीटर था।
लारा ने कहा, अब हम पहाड़ पर चढ़ने जा रहे हैं। चीमा बोला, ठीक है, हम भी तैयार हैं। जोगो सफल पर्वतारोही था, वह सबसे आगे था। शहरयार ने कहा, यह पहाड़ का पिछला भाग है, इसलिए यहाँ कोई नहीं आएगा, मेला सामने है। चीमा बोला, मगर गश्त तो इनकी चलती ही रहती है। जोगो ने कहा, गश्त गुजरने से पहले हम सभी ऊपर होंगे। सब लोग इस रस्सी को पकड़कर सावधानी से पैर जमाते ऊपर चढ़ें। टोली भी वहां पहुंच गई। चीमा बोला, हम गुफा में प्रवेश करने जा रहे हैं। नागा रेड्डी ने कहा, ओके, हमारा काम भी शुरू। नागा रेड्डी के सिखाए जानवर दल ने अचानक बंगाड़ा पर धावा बोल दिया। मेले में भगदड़ मच गई। चीमा बोला, चलो, सबका ध्यान जानवरों की तरफ है। वे लोग तेजी से गुफा में समा गए। चीमा ने कहा, क्या रहा? लारा बोला, यह ओझा भेड़िया मंत्र पढ़ता पढ़ता ही रह गया, मैंने बांध दिया है। शहरयार ने ओझा से कहा, बता, इस खाके के पीछे मूर्ति कहाँ है? ओझा ने कहा, तुम सबका सर्वनाश होगा, कोई नहीं बचेगा। अगर भेड़िया बाहर आ गया तो कयामत आ जाएगी। चीमा ने कहा, मैं इस मैकेनिज्म को देखता हूँ, इस खाके में रोशनी कहाँ से आ रही है? ओह, इस खाके को काटना होगा, प्रकाश स्रोत ठीक इसके पीछे है। खाके वाला हिस्सा खाल का बना है। देखो, एक और गुफा, वह दो चमकते बल्ब जहाँ से रोशनी आ रही है, रोशनी के दो छेद और फिर बंद दरवाजा। शहरियार खान ने कहा, यह रोशनी एक विशेष प्रकार के कीमती पत्थर की है। ऐसे पत्थर भेड़िए की मूर्ति की आंखों में बताए गए हैं। शहरियार ने कहा, इस दीवार को तोड़ दो, निकालो अपनी अपनी कुदालें। चीमा बोला, ये रही मूर्ति, मिल गई, यही है। शहरियार खान ने कहा, ठहरो, पहले मुझे चेक करने दो। पचास हजार साल पुरानी मूर्ति, या खुदा, यही है भेड़िया, यही है। मैंने इसका जिक्र एक पुरानी किताब में पढ़ा था। मूर्ति को गुफा द्वार तक लाया गया और बैलून से बांधकर उड़ा दिया आकाश पर। शहरयार ने कहा, चलो ग्रांडी, अब अपनी फायरिंग से रास्ता बनाना तुम्हारा काम है। जोगो ने कहा, साथ में मैं भी तीरंदाजी का कमाल दिखाता हूँ। बंगाड़ा वासी बोले, अरे वो देखो, गुफा द्वार पर देवता की मूर्ति हवा में उड़ रही है, कयामत आएगी। हे भगवान, यह क्या हो गया? हमारा देवता उड़कर कहाँ जा रहा है? सरदार ने कहा, चलो ऊपर चढ़ो, ऊपर गुफा में मारो इन हरामजादों को। चीमा बोला, आओ सब लोग नीचे। पीछे से जानवरों का हमला और आगे से ग्रांडी और जोगों का आक्रमण। बंगाड़ा में भागम भाग मची थी। लारा ने कहा, अरे लड़की, तू हमारे पीछे क्यों आ रही है? लड़की बोली, मेरा नसीब है, पता नहीं कहाँ ले जाए। सुबह भेड़िया बैलून पर लटका आसाम के जंगलों के ऊपर से उड़ रहा था। कबीले वासी बोले, वो देखो भेड़िया आ गया, भेड़िया आया, कोई नहीं बचेगा, अब भेड़िया आ गया है। आसमान खून बरसाएगा, जमीन आग उगलेगी, कयामत आ गई है। जंगलियों में हड़कंप मच गया।
और बंगाडा से फायर हो चुके थे लारा, ग्रांडी, चीमा, जोगो और शहरयार। वे बोले, उसी दिशा में बढ़ते रहो जिधर भेड़िया जा रहा है। जो भी हमारा रास्ता रोकेगा हम उसका खात्मा कर देंगे। यह मूर्ति करोड़ों रुपए की है। और वह लड़की जिसकी बलि दी जानी थी वह सोचने लगी, मैं भी इनका पीछा करती रहूंगी, जहां ये जाएंगे वहीं जाऊंगी। मेरा नाम है जीना। चौका दर्रा के पास छिपे अपने वस्त्र पहनते ही फाइटर लारा, गनमैन ग्रांडी, शहरयार, चीमा और कबायली जोगो अपने रूप में आ गए। लारा ने कहा, अब क्या इरादा है मित्रों, हमारा काम तो खत्म हो गया। हमने बगाड़ा कबीले की पचास हजार साल पुरानी भेड़िए की मूर्ति उड़ा दी हवा में। ग्रांडी ने कहा, हाँ, काला बच्चा ने इसी काम के लिए हमें दस दस लाख डॉलर दिए थे। जोगो बोला, और हमारा छठा साथी नागा रेड्डी, वह जानवरों का विशेषज्ञ रहा होगा, उसी ने जानवरों से बंगाड़ा कबीले पर हमला करके भगदड़ मचा दी थी। नागा रेड्डी बोला, चिंता नहीं, नागा रेड्डी इधर ही है, आ गया काम खत्म करके। लारा ने कहा, मैं लारा केवल फाइटर हूँ, पर नागा रेड्डी तो जादूगर निकला, सारे जानवर उसके कब्जों में कैसे आ गए? ग्रांडी ने कहा, मैं ग्रांडी गनमैन हूँ, मैंने रास्ता साफ ना किया होता तो बंगाड़ा वाले नोच कर खा जाते। जोगो बोला, मैं जोगो चप्पे चप्पे का जानकार हूँ, मेरे तीरों से पांव उखड़े उनके। चीमा ने कहा, और मैंने पहाड़ की गुफा में भेड़िए की मूर्ति तक का रास्ता खोजा, मैं चीमा हूँ, मुझे क्यों भूलते हो? शहरयार ने कहा, और पुरातत्व विशेषज्ञ होने के नाते भेड़िए की मूर्ति के बारे में जो कुछ मैं बता सकता हूँ तुम नहीं जानते। मैं हूँ शहरयार, मैं भेड़िया मंत्र भी जानता हूँ क्योंकि मैं तांत्रिक भी हूँ। लारा बोला, तुम क्या जानते हो शहरयार? ग्रांडी ने कहा, हमें भी तो कुछ बताओ। चीमा ने कहा, काला बच्चा ने किया क्या, मूर्ति को बैलून में बांधकर तो हमने ही उड़ाया था। नागा रेड्डी बोला, कहीं हम घाटे में तो नहीं रहे? शहरयार ने कहा, सबसे पहली जानकारी तो यह है कि मूर्ति कम से कम एक अरब डॉलर कीमत की है। हम सबको मिले कुल साठ लाख डॉलर और काला बच्चा को मिलेंगे एक अरब डॉलर। नागा रेड्डी बोला, अभी क्या बिगड़ा है, मूर्ति तो बैलून में तैरती उड़ रही है, कौन सा काला बच्चा के हाथ लग गई है? जोगो ने कहा, क्या मतलब? शहरयार ने कहा, मतलब मैं बताता हूँ, लात मारो साठ हजार डॉलर को और हजम कर लो एक अरब डॉलर। हम सब बराबर के पार्टनर, सातवां पार्टनर काला बच्चा रहेगा, नहीं माना तो हम छह ही रहेंगे। बोलो करे बिस्मिल्लाह। तो यह थी अब तक की कहानी। आगे की कहानी जानने के लिए बने रहें मेरे साथ, और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।